प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी नैनों की जोती अंधेरा मिटाती प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी नैनों की जोती अंधेरा मिटाती प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी नैनों की जोती अंधेरा मिटाती प्रभु तेरी वाणी प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी नैनों की जोती अंधेरा मिटाती पहला पाथ नबी योयल का ग्रंद अध्धे 2 पद संख्या 12 से 18 तक प्रभू यह कहता है अब तुम लोग उपवास करो और रोते तथा शोक मनाते हुए पूरे हिर्दय से मेरे पास लाउट आओ अपने वस्त्र फाड कर नहीं बलकि हिर्दय से पस्चताब करो और अपने प्रभू यह के पास लाउट आओ क्योंकि वह करुणा में दयालो अत्यंत सहंशेल और दयासागर है और वह सहज द्रवित हो जाता है क्या जाने वह द्रवित हो जाए और तुम्हें आश्रुवाद प्रदान करे तब तुम लोग अपने प्रभू ईश्वर को बले और तरपन चड़ाओगे सियोन परवत पर तुरही बजाओ उपवास घोशित करो सभा की बैठक बुलाओ जन्ता को इकट्टा करो बुढो बाल को और दूद मुहें बच्चों को भी बुलालो दुल्हा और दुल्हिन अपना कमरा छोड़ कर चले आए प्रभु ईश्वर की सेवा करने वाले याजक मंदिर में वेदी के सामने रोती हुए इस प्रकार प्रार्थना करे प्रभु अपनी प्राजा पर दया कर अपने लोगों का अपमान ना होने दे रास्ट्रों में उनका उपहास ना होने दे गैर यहुदी या नक कहने पाए कि उनका इश्वर कहां रह गया तब प्रभु ने अपने देश की सुधली और अपनी प्रजा को बचा लिया या प्रभु की वानी है संद मत्तिक अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याई छे वाके एक से छे और सौला से अठारा तक येशु ने अपने शिश्यों से कहा सावधान रहो लोगों का ध्यान आकर्शित करने के लिए अपने धर्मकारियों का प्रदर्शन ना करो नहीं तो तुम अपने स्वर्गिक पिता की पुरसकार से वन्चित रह जाओगे जब तुम दान देते हो तो इसका धिंडोरा नहीं पिटवाओ धोंगी सभाग रहों और गलियों में ऐसा ही किया करते हैं जिससे लोग उनकी प्रशनसा करे मैं तुम लोगों से कहे देता हूँ वे अपना पुरसकार पा चुके हैं जब तुम दान देते हो तो तुम्हारा बाय हाथ ये ना जानने पाए कि तुम्हारा दाय हाथ क्या कर रहा है तुम्हारा दान गुप्त रहे और तुम्हारा पिता जो सब कुछ देखता है तुम्हें पुरसकार देगा धोगियों की तरह प्रार्थना नहीं करो वे सभाग रहों में और चौकों पर खड़ा होकर प्रार्थना करना पसंद करते हैं जिससे लोग उन्हें देख सके मैं तुम लोगों से कह देता हूँ वे अपना पुरसकार पा चुके हैं जब तुम प्रार्थना करते हो अपने कमरे में जाकर दुआर बंद कर लो और एकांत में अपने पिता से प्रार्थना करो तुम्हारा पिता जो एकांत को भी देखता है तुम्हें पुरसकार देगा ढोंगियों की तरह मुँ उदास बना कर उपवास नहीं करो वे अपना मुँ मलिन कर लेते हैं जिससे लोग ये समझें कि वे उपवास कर रहे हैं मैं तुम लोगों से कहे देता हूँ वे अपना पुरसकार पा चुके हैं जब तुम उपवास करते हो तो अपने सिर में तेल लगाओ और अपना मुँ धोलो जिससे लोगों को नहीं केवल तुम्हारे पिता को जो अद्रिश्य है ये पता चले कि तुम उपवास कर रहे हो तुम्हारा पिता जो अद्रिश्य को भी देखता है तुम्हें पुरसकार देगा ये प्रभु का देव्य सु समाचार है ख्रेष्ट प्रभु की जय मेरे प्रिये भाई और बेहनों आज से 40 सा काल शूरू हो रहा है आप जानते हैं क्रिसमस से पहले हमने क्रिसमस की तयारी के तोर पर आगमन काल रखा था क्रिसमस की तयारी के लिए अपने आपको तयार करने के लिए उसी तरह प्रभीयसु के दुख्भोग, मृत्यू और पुनुरुथान के पर्व को मनाने से पहले हम करीब 40 दिन या उसे ज़ादा उपवास प्रार्तना तपस्या में बिताते हैं कि प्रभु के पुनुरुथान का पर्व हमारे लिए अनुगरह का समय बने, कृपा का समय बने और आज राख बुद्वार है आज के दिन गिर्जा घरों में, प्रार्तना भोनों में पूजन विधियां होती हैं, प्रार्तनाएं होती हैं और आज के दिन विश्वासियों के माथे पर राख अंकित किया जाता है और उस समय पुरुहित या अग्वा वही बात बताता है जो ईश्वर ने आदम और हिवा से कहा मनुश्य तु मिटी है तु मिटी में मिल जाएगा चालीसा काल के प्रारंभिक दिन पहले दिन ही मनुश्य को ये बताय जा रहा है कि तु मिटी है और मिटी में मिल जाएगा इसलिए सत्य को जानते हुए ईश्वरोन मुख जीवन शुरू करो सानसारिक नहीं बलकि स्वर्ग के लायक जीवन शुरू करो और आज से लेकर संपूर्ण चालीसा काल में जो बराबर एक बात हमें सुनने को मिलेगी वो बात है पर्ष्चाताब करो वापस आओ ये घर वापसी का समय है ये पिता के भवन की और वापस जाने का समय है ये पर्ष्यताब का समय है और आज के पहले पार्ट में हमने नभी जोयल के ग्रंथ से सुना कि हमें कैसे परश्चताब करना चाहिए बहुत सुन्दर वचन है सबसे पहले प्रभु कहते हैं अब तुम लोग उपवास करो और रोते तथा शोक मनाते हुए पूरे हिर्दे से मेरे पास लाटाओ यहां हिंदी में अनुवाद कुछ कमजोर पढ़ गया है हंग्रेजी में अनुवाद इस प्रकार है इवन नाउ रिटान टु मी अर्थाथ अब भी तुम मेरे पास लाटाओ अब भी यानि तुमने अपने जीवन में बहुत सारी गलतियां की हैं अपराध किया है तुने अपने आपको बरबाद किया है अपने जीवन को बरबाद किया है दूसरों को बरबाद किया है अपनी परिस्थितियों को बरबाद किया है कोई बात नहीं इवन नाओ, अब भी तुम मेरे पास लाट आओ, उडाओ पुतर का दिश्चांतली जी, उसने सब कुछ गवा दिया था, और उसके स्वास्त भी बिगड़ गया था, सब कुछ खराब हो गया था, तब भी जब वो वापस आया, उसके पिता निग्रहन किया, तो प्रभु कहत हैं, अब भी तुम मेरे पास लाट आओ, तुमने समय गवा दिया, असर गवा दिया, धन गवा दिया, स्वास्त गवा दिया, नाम गवा दिया, कोई बात नहीं, अब भी तुम मेरे पास लाट आओ, कितना सुंदर आहवान है, और आगे प्रभु कहते हैं, कि हम कैसे उपवास करते हुए तुमारे शरीर ने तुम्हें पाप के लिए मजबूर गिया अब उस शरीर को तपाओ उस शरीर को थोड़ा सा दुख दो उपवास करते हुए और आगे प्रभु कहते हैं शोक मनाते हुए रो लुकस अद्याय साथ उस नारी के बारे में सोचिए जो पाप में जिवन जी रहे थी प्रभी येशू के पास आती है प्रभु के कदमों के सामने खड़ी होती है इतने आशू गिराती है कि येशू के दोनों चरण आशूं से भीग गए उसने अपने पापों को कहा नहीं बस आशूं के द्वारा प्रगट किया अंत में प्रभी येशू ने कहा नारी तुम्हारे विश्वास ने तुम्हारा उद्धार किया है शांती प्राप्त करके जाओ तो परश्यताब की वीधी यहां पर बता ही जा रही है प्रभु कहते हैं आंसु बहाओ आंसु बहा कर अपने पापों के लिए माफी मांगो चौती बात प्रभु यहां पर कहते हैं वो क्या है पूरे हिर्दे से परश्यताब करो मैं जानता हूँ कि बहुत सारे मसीहों को पाप स्विकार संसकार ग्रहन करने की आदत है आदत के अनुसार नहीं बलकि सच्चा पश्यताब प्रभु कहते हैं तुम वस्त्र मत फाड़ो उस जमाने में यहुदी लुग अपने पश्यताब को प्रकट करने के लिए अपने वस्त्रों को फाड़ देते थी प्रभु कहते हैं कि हिर्दे फाड़ कर पश्यताब करो सच्चे हिर्दे से पश्यताब करो एमानदारी से पश्यताब करो मेरे प्रिये भाई और बेनों मैंने कई बार कहा है सच्चे पश्यताब की द्वारा हमारे जीवन में एक आमूल परिवर्तन ना सकता है हमारे जीवन के मार्ग बदल सकते हैं हमारा भविष्य बदल सकता है सच्चे परश्चताब के द्वरा यह अरमेस अध्याई 29 उसके वाकि 13 और 14 को पढ़िएगा प्रभु कहते हैं यदि तुम संपूर्ण हिर्दे से मुझे ढूंडोगे मैं तुम्हें मिल जाओंगा और मैं आकर तुम्हारे भविष्य को पलड़ दूँगा तो यह चालीसा काल हमारे लिए सच्चे परश्चताब का काल है कारण बताता है नभी क्या है क्योंकि तुम्हारा प्रभु इश्वर करुनाम इश्वर है देर से क्रोध करने वाला जल्दी द्रवित होने वाला अनुग्रय का संपन इश्वर बैबल में जिस इश्वर के बारे में हमें बताया गया है वह इश्वर अनुग्रय से भरा देर से भरा करुना से भरा हमारे पापों का नजर अंदाज करने वाला इश्वर हमारे पापों को याद ना करने वाला इश्वर इसलिए चालिसा काल में बचन कहता है प्रभु के पास लाउटाओ और आज की सुसमाचार में प्रभी इस्वा में तेन बातों की बारे में बताते हैं जिसके द्वारा हम पुन्य कमा सकते हैं, पवित्र बन सकते हैं. वे तीन बाते हैं भिक्षादान, प्रार्थना तथा उपवास. एक विश्वासी की जीवन में इन तीनों को महतों मिलना चाहिए. भिक्षादान, प्रार्थना और उपवास. और आज प्रभु हमें सिखाते हैं, कि कैसे हम इनको पुन्य कमाने और पवित्र बनने का माध्यम बना सकते हैं. उसके लिए प्रभु सबसे पहली बात ये कहते हैं, कि दिखाने के लिए नहीं करना चाहिए. लोगों को दिखाकर भिक्षादान नहीं देना चाहिए. नाम कमाने के लिए बिक्षादान नहीं देना चाहिए. बलकि प्रभु कहते हैं कि तुम्हारे बाएं हाथ को ये पता ना चले, कि तुमने अपने दाहिने हाथ से क्या दिया है, कितना दिया है. यानि प्रभु कहते हैं गुप्त दान दो ताकि तुम्हारा स्वर्गीक पिता जो गुप्त में देखता है तुम्हें पुरस्कारपदान करेगा बिक्षादान का बहुत बड़ा महत्व है हमी पवित्र करने में मनुष्य स्वार्ती है मनुष्य लेना ज़्यादा चाहता है लेकिन जहां वो देता है वो अपने नैसरगीक प्रवृती से बाहर जाता है देना इश्वर का गुण है लेना मनुष्य का गुण है हम जितना देते जाते हैं उतना ज़्यादा हम पवित्र होते जाते हैं हम अपने स्वार्थ को ही घटाते हैं हम पढ़ेंगे प्रवक्ता ग्रंध की अध्याई 35 उसके वाकि चार में लिखा हुआ है परुपकार अन बली लगाने के बराबर है जो भिक्षादान करता है वो धन्यवाद का बलिदान चाहता है इसी तरह तोबित के गरंध की अध्याई 12 उसके वाकि आठ से भी हमें पढ़ने को मिला भिक्षादान के द्वारा यानि परुपकार के द्वारा दान के द्वारा हम अपने आप में पवित्र बन जाएंगे दूसरी बात जिसके बारे में प्रभिए सुन्या में सिखाया है वो बात यह नहीं है आईश्वर के करीब हूँ ऐसे प्रार्तना नहीं करने चाहिए बल्कि प्रभु कहते है जब तुम प्रार्तना करते हो अपने कमरे के अंदर प्रवेश करो एकांत में प्रार्थना करो इसका मतलब यह नहीं कि हमें सामुहिक प्रार्थना नहीं करनी चाहिए लेकिन व्यक्तिगत प्रार्थना के बारे में प्रभु समझाते हैं जिसके द्वारा में कृपाएं प्राप्त होती है प्रभु कहते हैं एकांत में अपना पिता स्वर्गिक पिता जो तुम्हें एकांत में भी देखता है तुम्हें पुरसकार देगा लोगों को दिखाने के लिए प्रात्ना ने करनी है बलकि एकांत में प्रात्ना करनी है जिसके द्वारा तुम पवित्र बनोगे तुमें कृपाएं प्राप्त होगी तुम पुर्णे कमाऊगी तीसरी बात प्रभु कहते हैं उपवास के बारे में उस जमाने में लोग उपवास करते समय लोगों को दिखाने के लिए अपने बालों को छितरा देते थे चहरे को धोते नहीं थे ताकि लोग जाने के उपवास कर रहा है प्रभु कहते हैं लोगों को दिखाने के लिए पवास नहीं करना चाहिए बलकि तुम्हारे स्वर्गीक पिता जो एकांद और सब कुछ देखता है उसको दिखाने के लिए करना स्वच रहना बाल बनाना शुद रहना चहरा धोना मेरे प्रीभाई और बेनों हमें बाहिता से आंतरिक्ता क्यों जाने के अवश्यक्ता है हमारे कई धार्मिक विधियां धार्मिक कार्य बाहिय हैं दिखाने वाले हैं आडंबर हैं प्रभियस्व हमें सिखाते हैं कि आडंबरों को छोड़कर आंतरिक्ता की उर जाएं हमारी आध्यात्मिक्ता को आंतरिक होनी चाहिए मैं इस पर गहरा विश्वास करता हूँ यह मेरा दिड़ विश्वास है क्योंकि इश्वर बाहि रूप रंग नहीं देखता है पहला सामयुल अध्याई 16 बलकि इश्वर हिर्दे को देखता है हमें एकांत और आंतरिक रूप से अपने धर्मकारियों को करना चाहिए आईएं प्रार्टना करें यह 40 कसमे हमारे लिए सची आध्यात्मिक वृद्धी का समय बने प्रार्टना की द्वारा वो पुवास के द्वारा विक्षादान के द्वारा हम प्रभु के करीब आजाएं अपने सारे पापों के लिए प्रभु से हम माफी मांगें है द्यालू पिता तेरे पुतर येशु के नाम पर इस 40 काल में हमें घर वापसी का तेरे भवन की और वापस आने की करपा मिले हर प्रकार के बंदन से छुटकारा पाकर हमें पवितरता का जीवन जीने के लिए करपा दिजिए हमारे हिर्दे और मन को एकागर कीजिए हमें बाहिता से आंदरिक्ता के और जाने के लिए करपा दिजिए हम गहराई से प्रार्थना कर सके हम अपने पास जो है उसमें से लोगों को बाढ़ सके हम उपवास की द्वारा अपने शरीर को तपा सके ए प्रभी येशु इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बेनों को अश्रवात देना तेरे पवित्र हाथ उन पर रखना अनग्रो और आशिश का हाथ तुने कहा है मांगो और तुमें दिया जाएगा मांगता हूं येशु ये चाली सा काल सभी विश्वास्यों के लिए अनुग्रा का समय बने हमारी प्रार्तना को ग्रहन कर आमेन सुथने तुमें ये चाली सलाओ futuro मांगता हूं एक बने क्रभानों सтов बने हमारी विआ बने